हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये आज हमारा संडे QnA है जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करता हूँ। अगर किसी क्वेश्चन छूट जाता है then I am really sorry for that. और लेडी शॉप का जो हमारा गिव अवे है जिसके बारे में हमने कई संडे QnA में बात किया, वो फाइनली जो है ओवर हो चुका है। विनर्स जो है वो हमने सिलेक्ट कर लिए हैं और बहुत ही जल्दी हम उन विनर्स के जो गिफ्ट्स है, जो इनाम है उनके, वो डिस्पैच करने वाले हैं। तो उनके घर पर उनको मिल जाएंगे, क्योंकि एक भी विनर जो है वो मेरे आसपास का नहीं है, सभी अलग अलग स्टेट से है, तो मेरे लिए जाना पॉसिबल नहीं होगा। उनका हैंड डिलीवरी करके वीडियो तो नहीं बना पाऊंगा, लेकिन डेफिनेटली उनका प्रोडक्ट जो है उनको दे दिया जाएगा। और जो भी विनर है अगर वो देख रहा है इस वीडियो को या फिर कोई और भी देख रहा है, तो एक बात का ध्यान रखना, जो भी हम गिव अवे करते हैं उसके लिए कोई भी हम जो है चार्जेस नहीं मांगते हैं, कोई डिलीवरी चार्ज नहीं, कोई शिपिंग चार्ज नहीं, कुछ नहीं मांगते हैं। कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपके घर पे जो है प्रोडक्ट पहुंचाया जाता है। तो अगर आपको कोई भी ऐसा कांटेक्ट करे, कमेंट सेक्शन के अंदर करे, क्योंकि बहुत सारे स्कैम्स, बहुत सारे स्कैमर्स होते हैं, मेरा फोटो लगा लेते हैं, लोग नाम नहीं पढ़ते, उनका जवाब देते, तो उसमें आपको जो है डिलीवरी चार्ज के नाम पे ही लूटा जाता है, ठगा जाता है। तो याद रखना, कभी भी किसी भी यूट्यूबर का गिव अवे आप जीतते हो तो कोई भी यूट्यूबर आपसे डिलीवरी चार्ज नहीं मांगेगा। पहला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है मिनाज खुर्शीद, ये बोलते हैं iPhone 13 पचास हज़ार रुपये में आएगा क्या? iPhone 11 से अपग्रेड मुझे करना है। देखो अभी सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास तो मिल ही रहा है। कल के वीडियो में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि क्रोमा पे वो डील जो है चल रही है sixty five sixty six thousand वाली। अमेजॉन पे भी कुछ दिन पहले हमको देखने मिली थी। तो फिफ्टी थाउजेंड अभी तो फिलहाल काफ़ी दूर है सिक्सटी फाइव थाउजेंड से, लेकिन बिग बिलियन डे सेल जब आएगी, जब ऑलरेडी iPhone 14 लॉन्च हो चुका होगा, उस टाइम पे हमको देखना है कि कितना ये ड्रॉप हो सकता है। जनरली जब भी नया iPhone लॉन्च होता है तो पुराना iPhone जो है वो सौ डॉलर सस्ता हो जाता है, यानी कि इंडियन रुपीज़ में अगर आप कन्वर्ट करते हो टैक्सेस वगैरह मिला के तो दस हज़ार रुपये होते हैं। तो उस केस में आपको आराम से fifty five fifty six thousand के आसपास तो iPhone 13 जो है देखने मिलना चाहिए। इसके ऊपर भी एडिशनल कुछ ऑफर्स वगैरह लगा के फिफ्टी थाउजेंड के आसपास मिलना ये पॉसिबल भी हो सकता है, but you have to wait and watch, क्योंकि अभी डॉलर जो है काफ़ी महंगा हो चुका है इंडियन रुपीज़ के सामने और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है, बहुत सारा इन्फ्लेशन रिलेटेड इशू है, तो वहाँ पे हमको देखना पड़ेगा कि एक्चुअल प्राइस क्या निकल के आता है। अगला क्वेश्चन है सिमरन का, ये बोलते हैं iPhone ten S two fifty six G B या फिर iPhone 11 sixty four G B same price point पे मिल रहे हैं, इसमें से कौन सा लेना चाहिए, कौन सा बेहतर रहेगा? इनको जो है फोटोज देने का शौक है और ये गेमर भी है। देखो गेमिंग के लिए आपके लिए iPhone 11 बेटर रहेगा, क्योंकि उसमें टेन एस के मुकाबले एक बेहतर प्रोसेसर है, डिस्प्ले भी थोड़ा सा बड़ा है, तो आपको वहाँ पे गेमिंग में ज़्यादा मजा आएगा। अब टेन एस के अंदर आपको स्टोरेज ज़्यादा मिल रही है to fifty six G B, और टेन एस के अंदर आपको टेलीफोटो Camera मिल रहा है। तो Camera के मामले में अगर आपको पोर्ट्रेट शॉट्स लेने का शौक है तो टेन एस बेटर रहेगा। अगर आपको नाइट मोड इस्तेमाल करना है या अल्ट्रा वाइड एंगल इस्तेमाल करना है तो 11 बेटर रहेगा। दोनों में से किसी के लिए भी आप जा सकते हैं। पर्टिकुलरली मेरे यूज़ के लिए अगर मैं चूज़ करता दोनों में से तो मैं iPhone 11 चूज़ करता, लेकिन आप टेन एस के लिए भी जा सकते हैं। It is also very nice phone. अगला क्वेश्चन है अनुकूल जंगीर का, ये बोलते हैं कि इंस्टाग्राम पे कोई बता रहा है कि hundred percent original brand new sealed pack iPhone जो है वो मिल रहे हैं और दुबई वेरिएंट है और यूके से इंपोर्ट किया है और उनकी प्राइसिंग दी हुई है। प्राइसिंग देख लो, ऐसी जो है तेरह हज़ार का और iPhone 13 प्रो जो है फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ का। तो इससे ही आपको समझ जाना चाहिए कि जो इंस्टाग्राम पेज है ये कंप्लीटली फ्रॉड है और आपका पैसा जो है चुरा लेगा, आपको बोलेगा थोड़ा बहुत एडवांस दे दो और एडवांस लेके आपको जो है ब्लॉक कर देगा या पूरा पैसा लेके आपको ब्लॉक कर देगा। तो यही चीज़ होती है, कभी भी इस पर बिलीव मत करना। इसमें सबसे बड़ा झूठ ये है कि दुबई वेरिएंट जो है उसने यूके से इंपोर्ट किया। अब यूके इंडिया से नज़दीक है या दुबई इंडिया से नज़दीक है ये बताइए। दुबई वेरिएंट अगर इंपोर्ट करना ही है, जो कि बहुत लोग इंपोर्ट करके बेचते हैं इंडिया के अंदर, वो दुबई से करते हैं। इनफैक्ट दुनिया का जितना भी फ़ोन आता है, जैसे Japan variant, Australian variant, US variant, ये सभी जो है मोस्ट प्रॉब्ली दुबई से ही इंपोर्ट किया जाता है। अब यूएस से कोई आते टाइम लेके आके यहाँ भेज दिया तो अलग बात है, लेकिन जितने भी इंपोर्टर्स है जो ग्लोबल iPhone इंडिया में बेचते हैं वो दुबई से ये सारे कंट्रीज के iPhone लेके आके इंडिया में बेचते हैं। तो ये बिल्कुल भी झूठ बात है। अगला क्वेश्चन अमित सिंह का, बोलते हैं एप्पल इतनी बड़ी कंपनी है तो वो अपना डिस्प्ले खुद क्यों नहीं बनाती? और किसी के वीडियो में उन्होंने देखा था कि स्मार्टफोन चार्जर नहीं देने की वजह से एप्पल ने मिलियंस ऑफ डॉलर्स बनाए, तो क्या ये सही बात है? और आजकल हम देख रहे हैं कि वीवो, आईक्यू सब जो है वही रीब्रांडेड फोन्स निकाल रहे हैं, तो शाओमी वाले जब ये चीज़ करते हैं तो लोग गुस्सा क्यों करते हैं और इसके बारे में कोई कुछ क्यों नहीं बोलता? बहुत लोग बोलते हैं भाई अपने वीडियोस के अंदर कि रीब्रांडिंग किया हुआ, लेकिन अब करेंगे क्या? अब उस प्राइस पॉइंट पे एंड्रॉइड के अंदर उनको रीब्रांड करके ही देना पड़ेगा, क्योंकि हर महीने में उनको दो तीन फ़ोन जो है वो निकालने होते हैं। पंद्रह दिन में हर कंपनी जो एक एक फ़ोन निकालती है, सैमसंग में पंद्रह दिन बीस दिन महीने भर में एक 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 फ़ोन निकालते जाता है। मुझे तो कोई डिफरेंस समझ में नहीं आता। कभी कभी नया फ़ोन जो है पुराने वाले से कमतर होता है, बेहतर नहीं होता, जो कि होना चाहिए। प्रोसेसर कम दे देते, कुछ भी देते घुमा फिरा के, जनरल पब्लिक को समझता नहीं है। नया फ़ोन आया जो है मार्केट में वो ले लेते, इससे पुराने एंड्रॉइड फ़ोन की वैल्यू भी डाउन हो जाती है। तो ये चल रहा है रीब्रांडिंग, और वैसे ही जो है सेम बॉडी के अंदर प्रोसेसर अलग या सेम प्रोसेसर के साथ थोड़ी बहुत बॉडी में चेंजेस, कलर में चेंजेस, ये करके सभी स्मार्टफोन कंपनीज कर रही है। तो इसके बारे में कोई कुछ कह नहीं सकता। रही बात स्मार्टफोन चार्जर के बारे में, तो हाँ बिल्कुल ये एप्पल ने किया, उसके बाद सबने फॉलो किया और ये लोग इससे बहुत ज़्यादा पैसा बना रहे हैं। तो इसके बारे में भी कोई कुछ नहीं कर सकता, गवर्नमेंट ही कुछ कर सकती कि रेस्ट्रिक्शन लेके आए और उसके बाद उनको बोले कि भाई आपको चार्जर देना पड़ेगा या तो आपको प्राइस जो है रिड्यूस करना पड़ेगा या फाइन देना पड़ेगा, जो भी इससे कुछ हो सकता है। और एप्पल इतनी बड़ी कंपनी है, डिस्प्ले इसलिए नहीं बनाती क्योंकि बहुत सारे पार्ट जो है, इनफैक्ट चिपसेट भी जो है टी एस एम सी से बनवाता है एप्पल। तो एप्पल के पास टेक्नोलॉजी है, एप्पल के पास वो इनोवेशन है, एप्पल ने वो इनोवेट किया, टेक्नोलॉजी रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया, उसमें खर्चा किया पैसा। और ये जो मैन्युफैक्चरर्स है जो वो काम परफेक्ट करते हैं, जैसे डिस्प्ले जो है सैमसंग बहुत अच्छा बनाता है, एलजी बहुत अच्छा बनाता है, और ओलेड बनाने की जो टेक्नोलॉजी उन लोगों के पास है, तो उसको जो है बेस्ट से बेस्ट डिस्प्ले बनाने के लिए अपना डिजाइन देते हैं और उस हिसाब से डिस्प्ले बना के लेते हैं और अपने फ़ोन में लगाते हैं। हर चीज़ अगर खुद ही करने जाएंगे तो कॉस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। आपके भी अगर कुछ बिजनेस होगा तो हर काम आप खुद नहीं कर सकते, आपको आउटसोर्स करना ही पड़ता है। बड़ी बड़ी जो कंपनीज होती है, इंडस्ट्रीज होती है, वो भी अपने काम को, जैसे ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनीज होती है उसमें सीट जो है मर्सिडीज की सीट हो या बहुत सारे अलग अलग कंपनीज की जो कार्स की सीट है वो एक कोई पर्टिकुलर कंपनी बनाती है और सभी कंपनीज को सप्लाई करती है। तो ये चीज जो है हर इंडस्ट्री के अंदर होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों चैट का, और आज के क्यू एन ए की एक खास बात यह है कि सभी लोग जो है मल्टीपल क्वेश्चन पूछे, तो ऐसा आप लोग मत करो, बहुत डिफिकल्ट हो जाते हैं आंसर देने के लिए और लंबा हो जाता है कि क्वेश्चन। चलिए फिर भी इनका क्वेश्चन ले लेते हैं। बोलते हैं iPhone में सिर्फ ई सिम जो है पुराने iPhone से नए iPhone पर ट्रांसफर कर सकते हैं क्या? ई सिम के साथ साथ पूरा डेटा भी आपका जो है ट्रांसफर हो जाएगा और आपको जो है नए iPhone से फिर वो डेटा जो है डिलीट करना पड़ेगा।
और पुराने iPhone को आप फिर फॉर्मेट कर सकते हो, वो सब आप कर सकते हो, आपको डेटा नहीं चाहिए तो। और एप्रिलिया और यामा में आप कौन सी लेंगे पूछ रहे हैं, तो मैं यामा ही लूँगा क्योंकि मुझे यामा ज़्यादा रिलायबल लगती है। सर्विस करो नहीं करो वो चलती रहती है। राइनो शील्ड का कवर लूँगा तो iPhone कवर के बाहर निकालना चाहिए क्या? अगर वो खुला वाला कवर है पीछे से तो निकालने की जरूरत नहीं, चार्ज करने के टाइम पे गर्म नहीं होगा। पंद्रह हज़ार में कौन सा सेकेंडरी Phone ले सकते हैं, कोई भी ले लो, एक ही बात है। आपको कॉल रिकॉर्डिंग का मकसद है तो आपको सैमसंग का Phone लेना चाहिए क्योंकि उसमें बेस्ट कॉल रिकॉर्डिंग होती है। और कल iPhone बॉक्स रीपैकेजिंग के बारे में कुछ उन्होंने सुना, तो कैसे श्योर हो सकते हैं कि iPhone हमको ओरिजिनल और सही चीज़ मिल रही है, तो सही सोर्स से और सही शॉप से जाके आपको लेना चाहिए। ऑनलाइन भी ले रहे हो तो जो ऑथेंटिक सोर्स है उससे लेना चाहिए। इसलिए जब भी मैं जो वीडियो बनाता हूँ आप लोगों को बोलता हूँ कि जाइए डिस्क्रिप्शन से आप परचेस कीजिए, क्योंकि एप्पल का जो ऑथराइज रीसेलर का जो पेज है अमेजॉन के ऊपर या फ्लिपकार्ट के अंदर, मैं उसका लिंक देता हूँ, वहाँ से जो ट्रस्टेड जगह है उसका लिंक देता हूँ, वहाँ से आप ले सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ये मार्केट प्लेस के अंदर कुछ और रीसेलर्स भी होते हैं जो आपके साथ घपलेबाजी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है फारूक अली का, ये बोलते हैं iPhone 13 लिया जापान वेरिएंट, शॉप वाले ने अपने शॉप का बिल दिया तो उसमें Warranty India में एप्पल सर्विस सेंटर देगा क्या? अगर नहीं तो अब मैं क्या करूं, सोल्यूशन बता दे, लव फ्रॉम कोलकाता। तो फारूक अली, मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि एप्पल के जो सर्विस सेंटर है India में आजकल वो ओरिजिनल बिल डिमांड कर रहे हैं, यानी कि Japanese iPhone है तो आपको जापान का बिल जो होगा उस iPhone का ओरिजिनल वो प्रोड्यूस करना पड़ेगा। और अगर आपको नहीं कर सकते तो बहुत सारे सर्विस सेंटर जो है वो सर्विस करने से यानी कि Warranty के अंदर मना भी करते हैं। तो जिस शॉप से आपने खरीदा है वो शॉप वाले ज़रूर उनके साथ कुछ ना कुछ टाइप में रहते ही है, सबकी सेटिंग होती है, तो वो आपकी ज़रूर मदद कर देंगे और वो आपका काम करवा के दे देंगे। तो उनके साथ टच में रहना, कोई इशू नहीं आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आता है तो आपके शॉप वाले जिनसे आपने Phone लिया है वो आपकी मदद कर सकते हो, Warranty आपको दिलवा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है अंशुल चौहान का, ये बोलते हैं iPhone 12 का बैक ग्लास जो है ऑटोमेटिकली क्रैक हो गया और ये बढ़ते जा रहा है दिन ब दिन, प्रॉब्लम क्या है बताइए। देखिए ऑटोमेटिक ग्लास जो है वो क्रैक होता नहीं है iPhones का, लेकिन अगर आप प्रूफ कर सकते हो, आप श्योर हो कि नहीं भाई गिरा ही नहीं है, उसके ऊपर कोई चीज़ गिरी नहीं है, तो फिर आप जो है जाके एप्पल सर्विस सेंटर में उनको आपको बताना पड़ेगा और आपको फाइट करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे तो वो मानने वाले नहीं है। मेरे साथ भी यही चीज़ हुई थी फोक्सवैगन की, मेरे पास जो वेंटो थी इसके पहले भी टाइगुन लेने के पहले, उसके अंदर एक जगह पे पेंट के अंदर से जो है बबल आ गया था। जब मैं वहाँ पे गया फोक्सवैगन सर्विस सेंटर, मैंने उनको बताया कि भाई छः साल की इस पे जो है एंटी परफोरेशन Warranty होती है, इसके अंडर मेरे को ये चीज़ जो है ये रिपेयर करके चाहिए Warranty के अंदर, क्योंकि आपने इसके ऊपर Warranty दी है। अब वो लगे मुझे जो एक्सप्लेन करने, पता नहीं सर्विस सेंटर वालों के जेब से क्या चला जाता है, उनको क्या प्रॉब्लम होता है, क्या उनकी टर्म्स एंड कंडीशन पॉलिसी है, मुझे एक्सप्लेन करने लगे कि बॉल लगा होगा, ये लगा होगा, वो बाहर से सड़ा है, बाहर से पेंट निकला होगा। तो मैंने उनको इतना ही बोला कि चलो यार फॉरेंसिक टेस्ट करा लेते हैं, लैब में ले जाते हैं, किसी लैब से जो है एक्चुअल में टेस्ट करवा के देखते हैं आपकी बात सही है मेरी बात सही है। तो बोले जाने दो सर, इतना सब मत करो, मैं आपको Warranty में ये चीज़ रिपेयर करके दे देता हूँ। तो ऐसे टाइप की अगर आप बात करना जानते हैं या कर सकते हैं तो प्लीज़ उनसे जाके लड़िए, अगर नहीं कर सकते तो फिर आपके लिए कोई सोल्यूशन यहाँ पे नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई आपकी सुनवाई नहीं होने वाली। अगला क्वेश्चन है स्वप्निल चौबे का, ये बोलते हैं iPhone 11 अभी बेच दूँ क्या, पच्चीस हज़ार रुपये मिल रहा है, बाद में iPhone 14 लॉन्च होने के बाद इसका प्राइस जो है और ड्रॉप हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है iPhone 11 discontinue हो जाए, तो क्या करूँ, इसकी वैल्यू और कम हो जाएगी तो मुझे जो है फिर नुकसान होगा। देखो यार ये सब मत सोचो, अभी iPhone 14 लॉन्च नहीं हुआ है, अभी आप बेच देंगे तो आप क्या करेंगे, फिर दूसरा कोई Phone लेंगे, उसमें आपका नुकसान ही होने वाला है। तो जब iPhone 14 लॉन्च होगा उस टाइम पे बेचना, हो सकता है आपको ज़्यादा वैल्यू भी मिल जाए, क्योंकि आजकल जो है ये फ़ोन्स के प्राइस और सारी चीज़ों के प्राइसेस जो है सभी के दाम जो है बढ़ते जा रहे हैं। मैंने आज ही पता किया तो ग्लोबल आईफोन्स के भी जो दाम है वो बढ़ते जा रहे हैं और iPhone 13 तो ग्लोबल और इंडियन में प्राइस में कोई फ़र्क रहा ही नहीं है। तो ये जो चीज़ है ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको नुकसान करके जाने वाली है और हज़ार दो हज़ार कम भी मिल जाए या दो तीन हज़ार कम भी मिल जाए तब भी कोई आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे आप एक नया फ़ोन लेंगे और आपके लिए एक बेटर एक्सपीरियंस रहेगा। अभी कुछ महीने बचे हैं, आप थर्टीन नहीं लेना चाहते लेकिन क्योंकि आपने इलेवन बेच दिया, दो तीन हज़ार ज़्यादा मिल रहे हैं उसके लिए, तो आप थर्टीन ले लेंगे, फिर आप फोर्टीन आने के बाद पछताएंगे। तो ऐसा मत करो, जब सही वक्त आएगा उस टाइम पे आपको सेल करना चाहिए। और ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई बोल नहीं सकता कि iPhone 11 डिसकंटिन्यू हो जाएगा। iPhone 11 के पहले भी कुछ फ़ोन्स है जो एप्पल डिसकंटिन्यू कर सकता है। iPhone 11 फिर भी एक मॉडर्न फ़ोन है और ऐसा अभी कोई भी नहीं बता सकता कि वो डिसकंटिन्यू होगा। और अगर डिसकंटिन्यू हो भी जाता है तो एप्पल के जितने भी मॉडल डिसकंटिन्यू हुए क्या वो कचरे के दामों में बिकते हैं? ऐसा कुछ भी नहीं है। आज भी जो पुराने प्रो मॉडल्स है, twelve pro max, twelve pro भी ये डिसकंटिन्यूड मॉडल है, जबकि 11 नहीं है। तो क्या 12 प्रो मैक्स, 12 प्रो जो है 11 से सस्ते दामों में मिलता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगला क्वेश्चन है शान खान का, बोलते हैं iPhone 13 प्रो मैक्स पे जब सफारी ब्राउजर में कुछ पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर रहे थे तो एक पॉपअप आया कि iPhone आपका हैक होने वाला है और हैकर को रिमोटली यूज़ कर सकते हैं आपके iPhone को, तो ऐसा कुछ नोटिफिकेशन आया, मैं क्या करूँ? भाई ये सब जो है ये फेक नोटिफिकेशन है, ये आपके iPhone के ज़रिए से आपको नहीं आती। जब आप अनट्रस्टेड वेबसाइट्स पे जाते हो तो वेबसाइट जो है ऐसा एक पॉपअप दिखाते हैं आपको जिससे आपको ऐसा लगे कि आपका iPhone जो है वो हैक होने वाला है। कभी-कभी कैलेंडर के ज़रिए से आपको ऐसा बताते कि आपके फ़ोन में वायरस आ गया है, तो उससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया डेडिकेटेड, आप यहाँ पे चेकआउट कर लो कैलेंडर वायरस कैसे आपको निकालना है। वो वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा। जनरली पॉन साइट्स और ऐसे जो गंदे साइट्स होते हैं या अनट्रस्टेड साइट होते हैं या फिर जहाँ पे पायरेटेड सॉफ्टवेयर या पायरेटेड कुछ पीडीएफ वगैरह मिलता है वहाँ पे ये चीज़ होती है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप ऐसे साइट पे गए होंगे, लेकिन ज़रूर जो साइट पे आप गए हो वो साइट जो है इतना सही नहीं है आपके लिए। अगला क्वेश्चन है इंद्रनील का, ये बोलते हैं कि एप्पल का जो क्लियर केस है, ये वाला जो मेरे iPhone पे लगा हुआ है, ये जो है पीला क्यों नहीं पड़ता? कुछ स्पेशल मटीरियल है क्या जिसको इन्होंने इस्तेमाल किया और दूसरे कंपनी क्यों इसको कॉपी नहीं कर पा रहे, कुछ पेटेंट वगैरह है क्या? तो दूसरे कंपनीज क्यों नहीं कॉपी कर पा रहे, पेटेंट वगैरह किया है क्या, मुझे पता तो नहीं है। और मटीरियल जो है इन्होंने कुछ प्रीमियम वाला ही यूज़ किया, हालांकि ये प्लास्टिक है और गिरने पे ये क्रैक भी होता है, ये बहुत ही हार्ड प्लास्टिक है। और मेरे फ़ोन का भी यहाँ पे जो है ये 13 प्रो का यहाँ पे स्लाइटली क्रैक हो गया है केस, लेकिन इसने फ़ोन को बचा लिया मेरे। और बॉटम से भी देखेंगे तो खुला है, लेकिन इस फ़ोन के जो केस है इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा है, चार हज़ार नौ सौ रुपये। मतलब मैं अगर ये किसी को केस बताऊँ, मेरे फैमिली में कुछ मेंबर्स को मैंने बताया जिन्होंने iPhone यूज़ नहीं किया है या जिनके पास iPhone नहीं है, उनको एप्पल प्रोडक्ट्स की एक्सेसरीज के बारे में, प्राइसिंग के बारे में पता नहीं है, हालांकि they are well to do. तो उन्होंने बोला भाई सौ का होगा, पाँच सौ का होगा, किसी ने बोला चल एप्पल का है तो हज़ार का होगा, पाँच हज़ार का ये केस होगा, ये कोई नहीं बोलता। तो इसलिए मैं भी दूसरे कंपनी जो है नहीं बनाते, क्योंकि इतना एक्सपेंसिव केस फिर वो लोग कोई लेंगे नहीं और एप्पल के केस के लिए ही जाना जो है वो लोग प्रेफर करेंगे। Maybe this is the reason that other companies are not making such a case जो पीला नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अब्दुल समद का, ये बोलते हैं iPhone 11 प्रो है और iPhone 13 जो है बिग बिलियन सेल्स में अपग्रेड करना चाहता हूँ। iPhone 11 प्रो का मुझे इन हैंड फील बहुत अच्छा लगता है, बहुत कन्वीनियंट लगता है, प्रीमियम लगता है, तो 13 भी जाना चाहिए क्या या फिर नहीं जाना चाहिए, और प्रोस क्या है और कॉन्स क्या है, iPhone 11 प्रो से 13 पे जाने के। देखो प्रोज तो काफ़ी सारे हैं, आपको एक मॉडर्न Phone मिल रहा है, बड़ा डिस्प्ले मिल रहा है, आपको जो है उस Phone के कैमराज में आपको बेटर क्वालिटी देखने मिलेगी, खास करके वीडियोस के अंदर, फोटोज़ के अंदर, क्योंकि वहाँ पे न्यूरल इंजन भी जो है आपको ज़्यादा बेहतर देखने मिलता है। बहुत सारी चीज़ें हैं, फाइव जी है और ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे पॉइंट्स है। बट ये बात ज़रूर है कि iPhone 11 प्रो जो है ज़्यादा प्रीमियम बिल्ड किया जाता है, स्टेनलेस स्टील की बॉडी के साथ आता है, उसमें आपको ट्रिपल Camera का सेटअप देखने मिलता है, तो आपके पास टेलीफोटो जूम Lens भी है और उसके अंदर जो पोर्ट्रेट शॉट्स है वो आपको स्लाइटली बेटर देखने मिलेंगे जब आप टू एक्स पे पोर्ट्रेट शॉट्स लेंगे iPhone 11 प्रो पे तो 13 के मुकाबले बेटर स्टिचिंग वगैरह देखने मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको ऐसा लगता नहीं है कि आपको ये जो ट्रेड ऑफ्स है छोटे मोटे इसके साथ जो है रहना है तो आप मत जाइए iPhone 13 के लिए, क्योंकि 11 प्रो भी जो है अपने आप में काफ़ी अच्छा डिवाइस है और आपको इतना कोई जो है फ़र्क महसूस नहीं होगा। अगर आप एक पावर यूजर है तभी आपको फ़र्क महसूस होगा। अगला क्वेश्चन है सुलेमान का, ये बोलते हैं कि जब भी मैं अपने iPhone से व्लॉग करता हूँ और पीछे के Camera से व्लॉग करता हूँ, जब अपने चेहरे की तरफ उसको घुमाता हूँ तो वीडियो उल्टी हो जाती है। वीडियो उल्टी इसलिए होती है क्योंकि आप Camera का जो ओरिएंटेशन है अभी ऐसा है, इसको आप उल्टा कर रहे हो तो वीडियो उल्टी होगी। आपको करना ये चाहिए कि जैसे आप ऐसे शूट कर रहे हो और आपको अपने फेस की वीडियो लेनी है तो आपको इसको इस तरीके से घुमा देना है, तो Camera का ओरिएंटेशन चेंज नहीं होगा और आपकी व्लॉगिंग जो है सही तरीके से होगी। आपको एक्सपेरिमेंट करना चाहिए सब चीज़ें, मुझे बताने की जरूरत नहीं। अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। चलो नहीं पता है तो मैंने बता दी, लेकिन थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट करो, थोड़ा खेलो अपने Phone के साथ, सब चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएगी, फिर आप भी लोगों को बता पाएंगे कि कैसे करना है व्लॉगिंग। अगला क्वेश्चन है श्याम कुमार का, इनके एग्जाम से तो इन्होंने अपना iPhone जो है बंद करके रख दिया काफी सारे दिनों के लिए, तो बोलते बीच बीच में ऑन करूँ क्या वरना कुछ खराब तो नहीं हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लोगों बोलोगे क्या बेवकूफ़ सा क्वेश्चन है यार, Phone बंद करके रखा तो बिग डील, लेकिन ऐसा नहीं है। iPhone को बंद करके रखना और उसकी बैटरी हेल्थ अच्छे तरीके से मेंटेन रखने के लिए एप्पल ने एक तरीका बताया कि आप अपने iPhone को जब लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर कर रहे हो, अप टू सिक्स मंथ्स के लिए, तो आप उसको फिफ्टी परसेंट चार्ज करके जो है स्टोर कर दो, हंड्रेड परसेंट चार्ज करके मत करो। इस वजह से आपकी जो बैटरी हेल्थ है वो अच्छी तरीके से मेंटेन रहेगी। अगला क्वेश्चन है सोहेल का, ये बोलते हैं मेरे iPhone 7 का होम बटन टूट गया, स्क्रीन और होम बटन मैंने चेंज कराया, अब होम बटन तो चल रहा है लेकिन fingerprint scanner नहीं, क्योंकि fingerprint scanner is link to your motherboard. अगर आपको fingerprint scanner फिर से चलवाना है एक नए बटन के साथ तो उसी के साथ जुड़ा हुआ मदरबोर्ड भी आपको अपने Phone में लगाना पड़ेगा। ये एप्पल की सिक्योरिटी है कि आप कोई दूसरा fingerprint scanner लगा के अपने Phone को किसी और को अगर वो मिल जाता है तो वो उसको अनलॉक नहीं कर पाएगा। अगला क्वेश्चन है राजा प्रतीक का, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, ये एंड्रॉइड यूजर है, अभी उनको iPhone लेना कोई जरूरी नहीं है बट लेना चाहते हैं। बोलते हैं 14 में अगर टाइप सी पोर्ट नहीं आएगा 15 में आएगा तो 14 को मैं स्किप कर दूं क्या? बिल्कुल आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन एज एन iPhone यूजर मुझे पर्टिकुलरली कभी टाइप सी पोर्ट की जरूरत नहीं पड़ी। हालांकि मैं फेवर में हूं, मैं चाहता हूं कि एप्पल टाइप सी पोर्ट दे ही दे, बिल्कुल लाइटनिंग को हटा देना चाहिए और इसके मल्टीपल बेनिफिट्स है, मैं उसके ऊपर वीडियोस बना चुका हूं मल्टीपल टाइम्स, लेकिन एज एन iPhone यूजर मुझे जरूरत नहीं पड़ी। लेकिन हो सकता है कि आपका सारा काम iPhone पे ही होता हो, हो सकता है आपको एक पेन ड्राइव लगाना पड़ता हो अपने iPhone में, तो उस केस में, या फिर हो सकता है आपके Camera से आप शूट करते हो डीएसएलआर से, मिररलेस से, और मेमोरी कार्ड जो है आपके iPhone में आपको लगाना है, तो उस केस में आपके लिए टाइप सी पोर्ट जो है हेल्पफुल रहेगा। फिर ही आप जो है 15 के लिए रुक सकते हैं, अदरवाइज 14 लेने में कोई हर्ज नहीं है। अगला क्वेश्चन है यश मिस्त्री का, इन्होंने पहले भी ओलेड डिस्प्ले वाले Phone यूज़ किया और अभी जो है एक वीक से ये 13 प्रो मैक्स यूज़ कर रहे हैं और उनको हेडेक हो रहा है, तो क्या वजह है iPhone के डिस्प्ले में ऐसा क्या है? तो उसका रीज़न ये है कि फेस आईडी जो सेंसर है iPhone का, वो आपके चेहरे पे जो थ्री डी डॉट प्रोजेक्शन करता है और आपके चेहरे पे जो भी उसका इंफ्रारेड लाइट वगैरह पड़ती है उसकी वजह से आपको हेडेक हो सकता है। ऐसे कुछ लोगों को होता है, तो आप ये चीज़ कर सकते हैं कि थोड़े दिन के लिए आप जो है जो पिन है उसका इस्तेमाल करें, पासकोड का इस्तेमाल करें और आपका जो फेस आईडी है उसको डिसेबल करके रख दे। अगर आपका फेस आईडी काम नहीं करेगा तो हो सकता है आपका हेडेक वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अगला क्वेश्चन है थोड़ी फिल्म थोड़ा म्यूजिक। ये बोलते हैं कि व्लॉगिंग के लिए iPhone 13 लूँ या फिर कैनन का 200D मार्क टू लूँ, इसमें से कौन सा लेना चाहिए? आपको iPhone ही लेना चाहिए व्लॉगिंग के लिए। मुझे भी अगर व्लॉग करना होता है अपने दूसरे चैनल के लिए छोटा मोटा भी वीडियो बनाना पड़ता है, iPhone is so convenient, ऐसा रखो और आपका काम हो गया। Camera कैरी करना हर जगह पे पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात है Camera के लिए आपको पर्टिकुलरली व्लॉगिंग की Lens लेना पड़ेगा, अच्छी Lens अच्छी क्वालिटी की लेने के लिए आपको अच्छे खासे पैसे खर्च करने पड़ेंगे और जो Camera का आप नाम बता रहे हो उसके अंदर फिर वो इमेज स्टेबलाइजेशन जो है अच्छी क्वालिटी की आपको नहीं मिलेगी, iPhone में मिल जाएगी, आपका काम ईजिली हो जाएगा। इसलिए बेटर है कि iPhone 13 लो, उस पर आप एडिट भी कर सकते हो व्लॉग्स और डाल भी सकते हो। बहुत ही बड़ा चैनल हो जाए उसके बाद बहुत ही महंगा वाला कोई व्लॉगिंग Camera लेते हो जब जाके वो अच्छी क्वालिटी की वीडियो आपको दे पाएगा। अगला क्वेश्चन है टेक फ्री डैन का। ये बोलते हैं कि पिछले वीडियो के अंदर मुझे किसी ने कोटा राजस्थान में होने वाले सुसाइड्स वगैरह से रिलेटेड एक सवाल पूछा था कि भाई बहुत प्रेशर होता है पढ़ाई का और मैं भी उस प्रेशर के अंडर हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए अगर पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पा रही, फिर भी पेरेंट्स प्रेशराइज कर रहे हैं या प्रेशर होता है, पीयर प्रेशर होता है, तो उस वजह से बहुत सारे बच्चे जो है गलत कदम उठा लेते हैं। तो मैंने उनको कुछ बताया था, कुछ आंसर दिया था और मैंने बोला था कि ऐसा कुछ नहीं है, आपके नसीब में जो चीज़ है जितना आप कमाने वाले वो आगे जाके आप कमाएंगे, आपको अभी पता नहीं चलेगा। आपका एजुकेशन जो है वो इंपॉर्टेंट है, डिग्री इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती। डिग्री आपको चलो थोड़े बहुत कम मार्क्स भी मिल जाते हैं, थोड़ा बहुत ऊंच नीच हो जाता है, उसमें अपनी ज़िंदगी एंड करने का कुछ नहीं है। लाइफ इज़ वेरी ब्यूटीफुल और आपके लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। और मैंने अपना एग्जाम्पल देके बताया था कि मेरे साथ जो पास आउट हुए थे, अगर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स या कोई भी ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स, उनसे जो है मैं बेटर कमा रहा हूँ, भले ही उन्होंने आगे जाके पढ़ाई की, पोस्ट ग्रेजुएशन किया, पीएचडी किया, तो इस पर ये थोड़े ऑफेंड हो गए और इन्होंने बोला अगर नहीं होती तो ज़्यादा एनफोर्स मत करो, ऐसा बोलना था, पढ़ाई नहीं होती तो ज़्यादा एनफोर्स मत करो, खुद को ऐसा बोलना था। ये बोलना कि आप जितना नहीं कमा लेते गलत है, जिनको आप जानते वो नहीं कमा लेते होंगे, लेकिन आज स्किलफुल इंजीनियर्स इजीली मंथ का आपसे ज़्यादा अर्न कर सकते हैं आपकी एज वाले। सबसे पहली बात मेरे भाई, आपको मेरी एज पता नहीं, दूसरी बात आपको ये पता नहीं कि मैं कितना अर्न करता हूँ। तो मेरे जो फ्रेंड्स है, मेरे जो पीयर्स है, मेरे जो दोस्त थे कॉलेज के टाइम पे, वो कितना अर्न करते हैं वो मुझे पता है, लेकिन आपको नहीं पता कि मैं कितना अर्न करता हूँ, तो आप मुझे जज नहीं कर सकते, लेकिन मैं उनको जज कर सकता हूँ, इसलिए मैंने वो बात बोली। और जो बात मैंने बोली वो मैंने एक्सपीरियंस के साथ बोली। स्किलफुल इंजीनियर्स कितना कमाते, अगले QnA में, मतलब इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर देना, फिर आपका जो कमेंट है वो लेके आने की कोशिश करूंगा। रिस्पेक्टफुली मैं आपको इज्जत देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके अंदर, लेकिन जो बात थी जो मैंने बोली वो बहुत रिस्पॉन्सिबली बोली, और आप जो सजेशन दे रहे हो मुझे वो सजेशन बिल्कुल भी गलत लग रहा है। डिग्री इज इंपॉर्टेंट, लेकिन degree is not the most important thing, skill is the most important thing. अगर आप जाते हो गल्फ के इंटरव्यू के लिए, India में रहते हो, बहुत सारे लोग गल्फ में जाके जॉब करते हैं और India में काम करने वाले लोगों से कई गुना ज़्यादा कमाते हैं। मेरा भी एक दोस्त है, एक जो इंजीनियरिंग पास आउट है उससे ज़्यादा मार्क्स लाने वाला, वो चालीस हज़ार रुपये महीना कमा रहा है, और जो मेरा दोस्त दुबई में काम कर रहा है वो साढ़े तीन लाख रुपए महीना कमा रहा है। तो वहाँ पे जाने के लिए आपको जो है एक्सपीरियंस जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, स्किल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। जब गल्फ के इंटरव्यू के लिए बड़े बड़े कंपनीज के इंटरव्यू के लिए जाते हो तो वहाँ पे वो आपकी डिग्री की तरफ देखते भी नहीं है, साइड में रखते हैं, सिर्फ ये बोलते हैं कि यहाँ पे डिग्री है, ओके you are qualified, अभी आप बताओ कि आपने काम क्या किया है, हाथ से काम किया है कि नहीं। बड़े से बड़े इंजीनियरिंग की पोस्ट के लिए भी आप जाते हो तो वो चाहते हैं कि ऐसा कोई इंसान हो जो कि छोटे छोटे टेक्नीशियन को भी हाथ से काम करना जो है सिखा सके, उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सके। तो जो मैंने बात बोली है ये तजुर्बे के साथ बोली है और फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बोली है। अभी भी मेरा स्टैंड वही है जो पिछले वीडियो में था। लास्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, ये एक कमेंट है तेलावती महेश का और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत लोग जो है इस स्कैम में फंस रहे हैं, मेरे नाम से हो या किसी भी बड़े से बड़े यूट्यूबर कोई भी हो, एम के बी एच डी हो, टेक्निकल गुरुजी हो या मिस्टर हुज द बॉस हो, इंडियन फॉरेन सभी यूट्यूबर्स के चैनल के नीचे ये बॉट्स है जो कमेंट्स करते हैं, टेलीग्राम का एक ग्रुप बताते हैं, हमारी फोटो इस्तेमाल करते हैं। आप लोगों को भी समझदारी होनी चाहिए कि नाम Nabeel Nawab है या फिर नाम कोई टेलीग्राम का नंबर है या किसी व्हाट्सएप का नंबर है। वो लोग बोलते हैं कि आप चैट करो, उसके बाद वो लोग को हिंदी भी नहीं आती, आप लोग हिंदी में चैट करेंगे तो इंग्लिश में जवाब देंगे, आपको बोलेंगे आप थर्टीन प्रो मैक्स जीत गए, ये जीत गए, वो जीत गए, आपको बोलेंगे तीन हज़ार पाँच हज़ार रुपये जो है आप कुरियर चार्जेस दे दो, कस्टम ड्यूटी दे दो, हम आपके घर पर डिलीवर कर देंगे, हम Nabeel Nawab बोल रहे हैं या उनकी टीम से बोल रहे हैं, और स्कैम होता है। तो लोगों को खुद अवेयर होना चाहिए। हम लोग इसके बारे में कुछ कर नहीं सकते, हम लोग वो टेलीग्राम का ग्रुप उड़ा नहीं सकते, वो व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कुछ कर नहीं सकते। यूट्यूब भी इनफैक्ट जो हेल्पलेस है, वो कर रहा है स्कैम को कंट्रोल करने की कोशिश, लेकिन ये कर नहीं पा रहा है। तो आपको खुद ही जो है अवेयर रहना चाहिए जब भी आप इंटरनेट का इस्तेमाल करें। तो ये था दोस्तों आज का हमारा संडे क्यू एन ए। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद है इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.